हाँ।
बनारस में थे सर तो लगे रात में उनको मेदांता हम लोग दिल्ली लाए हैं।
देखिए, देखो,
जी।
इस समय अभी दरबार देख रहा है प्रेजेंट टाइम में, वर्तमान में, कि आपके भैया इस समय होश में हैं।
जी गुरु जी। जी गुरु
आप बात करके किसी से फ़ोन से पूछ सकते हैं, वो आपको बताएगा कि अब वो होश में आ गए हैं, कोमा से बाहर आ गए हैं।
जी गुरु जी गुरु जी गुरु जी।
<clears throat> वो कोमा में थे, एडमिट।
बहुत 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 कृपा गुरु जी। गुरु जी सादर प्रणाम।
खूब खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, स्वस्थ रहिए।
तारीख को आपसे बात हुई थी, आज Oneday आपके कृपा से हुआ है।
अच्छा,
बड़े भैया जो हमारे अशोक कुमार जी अभी ICU में हैं, अभी तक होश तो नहीं आया है, लेकिन आज आँख दोपहर में खोले हैं थोड़ा सा।
अभी वो कोमा से बाहर आ जाएंगे।
जी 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 भगवान।
हाँ, कोमा में थे ना, अभी कोमा से बाहर आ जाएंगे।
जी जी सर। जी बनारस में थे सर तो लगे रात में उनको मेदांता हम लोग दिल्ली लाए हैं।
हाँ, देखिए, देखो,
जी।
इस समय अभी दरबार देख रहा है प्रेजेंट टाइम में, वर्तमान में, कि आपके भैया इस समय होश में हैं।
जी गुरु जी। जी गुरु
आप बात करके किसी से फ़ोन से पूछ सकते हैं, वो आपको बताएगा कि अब वो होश में आ गए हैं, कोमा से बाहर आ गए हैं।
जी गुरु जी गुरु जी गुरु जी।
<clears throat> वो कोमा में थे एडमिट।
बहुत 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 कृपा गुरु जी, बहुत बहुत।
और देखिए,
जी गुरु जी।
उनको क्या हुआ था कि मेधस में यहाँ छोटा सा ट्यूमर था, वो फटा, समझ रहे हैं, और वो फैला, उसके कारण से ये सब हुआ
जी गुरु जी। अच्छा। जी गुरु जी। जी गुरु
और क्लॉटिंग हुई, जा करके हार्ट में फंस गया, उसके कारण से उनको कष्ट ज़्यादा हो गया।
जी गुरु जी। जी गुरु जी। जी गुरु जी। किडनी में भी इन्फेक्शन है गुरु जी दोनों।
हाँ हाँ, वो तो सभी जगह था। पेंक्रियास सिकुड़ रहा था, सुन रहा था। किडनी उनकी ऐसी थी, ये उन्हीं की किडनी है, देखो किडनी कैसी थी,
जी जी गुरु जी।
ये किडनी के कष्ट थे।
जी गुरु जी।
और ये सारे उनके जो ब्रेन में ट्यूमर फटा, कोमा की स्मृतियाँ, ये सब देखो पहले से लिखा हुआ है, दरबार ने लिख के रखा है।
जी गुरु जी। जी गुरु जी।
आ रहा पढ़ने में, एक चीज़ पढ़िए आराम से,
जी गुरु जी। जी गुरु जी। जी गुरु जी, वो एक तारीख का स्ट्रोक हुआ था गुरु जी।
लिखा है ना, सब लिखा है इसमें, जो जो हुआ ये सारे।
जी गुरु जी। जी आज सोलह दिन हो गया गुरु जी, अभी होश नहीं आया।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अब आ गया, आज होश आ गया बेटा, अब आप
जी जी जी। आँख आँख आधा खोले हैं गुरु जी आज Oneday हम किए हैं आपकी कृपा से।
हाँ वो ठीक, बढ़िया, क्योंकि जो
जी गुरु जी। और हमारा परिवार सब ठीक है गुरु जी, आपके आशीर्वाद से। पहली बार दरबार पहली बार दरबार में आए गुरु जी अपने एक मित्र के सहारे।
अच्छा सब बाबा माँ कृपा है, भोलेनाथ की कृपा है कि आपको दरबार मिला।
जी गुरु जी।
बस एक आवश्यक काम कि कल प्रातःकाल उनका संकल्प लेकर के एक महाहवन जरूर कर लीजिए दरबार का, एक दिवसीय महाहवन निःशुल्क है दरबार की ओर से है, वो और कर लीजिए, ताकि उनके हालत में जो और सुधार आए, उनकी जो तमाम असाध्य रोगी स्मृतियां हैं वो भी नष्ट हों।
ठीक गुरु जी। ठीक है गुरु जी। जी गुरु जी। जी गुरु जी।
जो लाल निशान लगे ये सारे उनके कष्ट थे।
लाल निशान जिसमें लगे हैं, पढ़ लीजिए, यही सब था कि नहीं?
जी सर, जी गुरुजी,
था यही सब,
जी गुरुजी। हाँ, पेशाब में उनके दिक्कत रहती थी, दोनों किडनी उनका काम नहीं, राइट वाला काम नहीं कर रहा था
वही लिखा ना। उनकी समस्या जो है,
जी। ऑक्सीजन की कमी हो जाती थी गुरुजी।
हाँ वो लिखा है, वो भी लिखा है, जो चक्कर आना, ब्रेन में स्वेलिंग कराना ऐसा होता था, ऊपर ही लिखा है।
जी।
उनको ब्रेन में स्वेलिंग थी, लिखा ना, निशान लगाया रेड।
जी गुरु जी गुरुजी।
हाँ, और यूरेथ्रा में जहाँ से पेशाब पास होता वहाँ भी सूजन थी उनको।
इधर साइकोलॉजिकल को भी हो गए थे। जी गुरुजी, इसलिए पेशाब कम होता था गुरुजी।
हाँ, इसमें लिखा ना जलन भी होती थी, ये चित्र बना था किडनी का उनका, ये नीचे सूजन रहना और जलन होना है सारा।
जी गुरु जी जी गुरुजी, जी गुरुजी, यूरो का प्रॉब्लम था उनको गुरुजी।
हाँ, किडनी की प्रॉब्लम थी उनको, अंदर काफ़ी हो गई थी, अंदर सूजन, और धीरे धीरे निष्क्रिय हो रही थी किडनी, करीब साठ परसेंट के आसपास डैमेज हो रही थी।
जी जी गुरुजी,
हार्ट अटैक की स्मृतियाँ भी थी, लंग्स इन्फेक्शन थे, है ना, चेस्ट पेन रहता था, आंखों में धुंधलापन आ रहा था, ये सब कैंसर बनने लग गया था सारा ये।
जी गुरुजी, बस गुरुजी। जी गुरुजी, जी गुरुजी,
हाँ, यूरेथ्रा में सूजन देखी लिखी है, यूरेथ्रा में सूजन, अंडकोश में सूजन, इधर रेक्टम में इन्फेक्शन था गुदा द्वार में, और यूरेटर में स्वेलिंग थी, जो किडनी से जो पेशाब की थैली तक नली आती है ना, उसको यूरेटर बोलते हैं, उसमें तमाम स्वेलिंग थी, इसके कारण पेशाब पास नहीं होती थी ठीक से।
जी गुरुजी, जी गुरुजी,
ये सब सारी प्रॉब्लम्स थी, ये सारी स्मृतियाँ नष्ट हुई। बाबा माँ से प्रार्थना करते रहना, जो असाध्य स्मृतियाँ उसके लिए दरबार की ओर से निःशुल्क महाहवन है, वो कर लीजिए तत्काल कल, ठीक है?
जी गुरुजी। ठीक है गुरुजी, कल।
खुश प्रसन्न।